लड़कपन समझदारी के साथ बदल जाती है, बहाना लाख हो ईमानदारी के साथ बदल जाती है। मत पूछो इस ज़िंदगी के क्या क्या किस्से हैं, हमारी मनोस्थितियाँ परिस्थितियों के साथ बदल जाती है। कुछ इसी तरह का चैप्टर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं जिसमें एक औरत की कहानी बताई गई है कि वो औरत की परिस्थिति के हिसाब से किस तरह उसकी मनोस्थिति बदल जाती है। मतलब उस औरत की जब शादी नहीं हुई रहती है, जब वो औरत एक लड़की रहती है ना, तो वो अपनी ज़िंदगी को स्वतंत्र जीती है। मतलब वो उसका ज़िंदगी स्वतंत्र रहता है, वो स्वतंत्र रहती है, उस पर किसी का भी किसी तरह का दबाव नहीं रहता है और वो अपनी ज़िंदगी को खुल कर जीती है, एकदम स्वतंत्र। लेकिन जैसे ही उस लड़की की शादी होती है तो जिस तरह उसको परिस्थिति मिलता है ना, उसी परिस्थिति के हिसाब से वो ढल जाती है, यानी कि उसका मनोस्थिति जो है ना वो बदल जाता है, ठीक है। और वो एक ज़िम्मेदार पत्नी, एक ज़िम्मेदार माँ और एक ज़िम्मेदार औरत बन जाती है। उसी औरत की कहानी आप लोगों को, उसी लड़की की कहानी आप लोगों को इस चैप्टर में पढ़ना है, ठीक। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के दिगंत हिंदी का चैप्टर नंबर फाइव, जिसका नाम है रोज़। रोज़ यानी कि डेली, प्रतिदिन, ठीक है, प्रतिदिन। तो ये चैप्टर क्या है, एक कहानी है। और इस चैप्टर के जो राइटर हैं, याद रखिएगा, सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन और अज्ञेय, ठीक है। इतना लंबा, देखिए चैप्टर का नाम इतना छोटा रोज़, और लेखक का नाम देखिए इतना बड़ा, सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन, अज्ञेय। तो आप लोग इतना मत याद रखिएगा, सिर्फ अज्ञेय याद रखिएगा, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो है ना सच्चिदानंद को अज्ञेय के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इतना लंबा नहीं भी याद रखेंगे, सिर्फ अज्ञेय याद रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इस कहानी को, इस पूरे चैप्टर को समझाऊंगी, फिर मैं आप लोगों को सच्चिदानंद यानी कि लेखक के बारे में जो है ना सारा डिटेल्स जो आप लोगों के बुक में दिया गया है वो सारा चीज़ बता दूंगी, ठीक। तो सबसे पहले आप इस कहानी को समझिए। देखिए ये जो रोज़ नाम का कहानी है, इस कहानी का जो प्रमुख पात्र है यानी कि मेन कैरेक्टर जिस पर ये कहानी लिखी गई है, वो है मालती नाम की एक औरत, जो कि जब इसकी शादी नहीं हुई रहती है तो ये एक लड़की रहती है, और शादी हो जाती है तो ये एक औरत बन जाती है, सिंपल है ना। तो जिस पर ये कहानी लिखी गई है वो कौन है, मालती। मालती के पति रहते हैं महेश्वर, हस्बैंड, और मालती का बेटा रहता है जो कि गोद में खिलाने वाला बेटा रहता है, बहुत ज़्यादा छोटा रहता है, ठीक है। तो मालती का बेटा क्या, का, क्या नाम रहता है, टीटी। और इस कहानी में खुद लेखक भी शामिल है। देखिए इस कहानी में चार कैरेक्टर हैं, मालती, महेश्वर, टीटी और लेखक। मालती के पति महेश्वर, मालती का बेटा टीटी, और इस कहानी में खुद लेखक है यानी कि सच्चिदानंद इस कहानी में खुद शामिल है, ठीक है। तो आखिर ये लेखक जो है मालती के क्या लगते हैं, महेश्वर तो पति लगता है, टीटी जो है मालती का बेटा लगता है, लेकिन लेखक मालती के क्या लगते हैं जो कि इस कहानी में शामिल है? तो देखिए लेखक जो है ना मालती के दूर के रिश्तेदार के भाई लगते हैं। याद रखिएगा ये कौन है, लेखक और मालती के बीच क्या रिश्ता है? तो भाई बहन का रिश्ता है, अपना भाई बहन का नहीं, मतलब दूर के रिश्तेदार के भाई बहन रहते हैं, ठीक है। तो भाई बहन का रिश्ता है, लेकिन भाई बहन नहीं बोलिए, मतलब दोस्त बोलिए तो ठीक है, क्योंकि लेखक और मालती जो है ना दोनों बचपन में एक साथ पढ़ाई किए रहते हैं, एक साथ खेले कूदे रहते हैं, एक साथ पिटाए भी रहते हैं, बदमाशी भी किए रहते हैं, ठीक है। तो ये जो है ना एक साथ पढ़ाई किए रहते हैं, आप बोल सकते हैं भाई बहन बोलिए ठीक है, लेकिन भाई बहन में एक दोस्ती टाइप का नहीं हो जाता है, उस तरह आप बोल सकते हैं कि मालती और लेखक क्या एक तरह के दोस्त रहते हैं, ठीक है। तो लेखक जो है सच्चिदानंद, वो मालती के घर जाते हैं चार साल के बाद। देखिए मालती और लेखक तो एक साथ पढ़ाई कर रहे हैं, तो स्कूल स्कूल में मतलब विद्यालय में जाकर एक साथ पढ़ाई कर रहे होते हैं, एक साथ खेल कूद और एक साथ मतलब जो भी बदमाशी करना वो सारा एक साथ पिटाते भी थे। लेकिन जब स्कूल से बाहर निकले तो मालती की ज़िंदगी अलग हो गई और लेखक की ज़िंदगी अलग हो गई। और लेखक चार साल के बाद जो है ना मालती के घर जाते हैं, और चार साल के बाद जब लेखक मालती के घर जाते हैं तो मालती की शादी हो गई रहती है। यानी कि चार साल पहले लेखक जब मालती को देखे रहते हैं तो मालती अभी लड़की रहती है। अब चार साल के बाद जब लेखक मालती के घर जाते हैं ना तो डायरेक्ट उसके ससुराल जाते हैं मालती से मिलने के लिए, यानी कि मालती की शादी हो गई रहती है, ठीक है। तो यहीं से आप लोग का कहानी स्टार्ट होता है कि जब लेखक मालती के ससुराल जाते हैं मालती से मुलाकात करने के लिए एज अ भाई के तौर पर, ठीक, यानी कि भाई के रिश्ते से अपनी बहन से मिलने के लिए बहन के ससुराल जाते हैं ना, तो जैसे ही लेखक मालती के घर के आंगन में पैर रखते हैं वैसे ही इनको ऐसा जान पड़ता है, यानी कि इनको ऐसा लगता है जैसे कि उस घर पर किसी सांप की छाया मंडरा रही हो। मतलब लेखक को मालती का जो ससुराल था, मतलब घर का माहौल अच्छा नहीं लगा, अजीब व गरीब, जैसे रहस्यमयी टाइप का नहीं होता है, एकदम चारों तरफ सन्नाटा, उसी तरह जो है ना लेखक को महसूस हुआ। ऐसा लग रहा था इनको कि इस घर पर किसी सांप की छाया मंडरा रही हो। लेकिन फिर भी लेखक जो है घर के अंदर गए और जैसे ही ये घर के अंदर प्रवेश किए तो इनकी आहट को सुनकर मालती समझ गई कि कोई ना कोई आया है। तो मालती कमरे में से बाहर निकली और देखी कि आखिर कौन आया है। तो जैसे ही लेखक को देखी मालती तो चेहरे पर तो उसकी मुस्कान आई, थोड़ी देर के लिए मुस्कुराहट आ गई, मतलब चेहरे पर मुस्कुराहट आई, लेकिन फिर भी वो पहले जैसा मुंह बना ली। जैसे कि कमरे में से बाहर निकल कर आई, देखी आखिर कौन आया है, लेखक को देखी तो थोड़ी मुस्कुरा गई और फिर पहले जैसा मुंह बना ली और बोली कि आ जाओ, ठीक, मतलब आ जाओ, और आ जाओ कहकर चली गई, मतलब बिना आंसर दिए, मतलब बिना, मतलब ऐसे बोला जाता है ना कि आ जाओ तो सामने वाले व्यक्ति को देखा जाता है कि आखिर वो क्या बोल रहा है। तो आई मालती कमरे में से बाहर, मुस्कुराई और फिर पहले जैसा मुंह बनाकर बोली कि आ जाओ और चलती बनी, ठीक है। ऐसा लग रहा हो कि मालती को लेखक से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो क्या किया लेखक जो है ना गए अंदर, मालती बुलाई कि आ जाओ अंदर, तो लेखक गए और पूछे मालती से कि वो नहीं है क्या, वो किसको बोल रहे हैं लेखक? मालती के पति को, महेश्वर को बोल रहे हैं कि वो नहीं है क्या, ठीक है। तो मालती बोली कि नहीं, वो अभी तक नहीं आए हैं, डेढ़ दो बजे तक आएंगे, अब दफ्तर में जाकर काम कर रहे हैं। मालती के जो पति रहते हैं महेश्वर, वो एक सरकारी डिस्पेंसरी के डॉक्टर रहते हैं, ठीक, जो कि डिस्पेंसरी में जाकर काम करते हैं। तो वही मालती बोली कि अभी वो नहीं आए हैं, ठीक, डेढ़ दो बजे तक आएंगे, वो दफ्तर में अभी काम कर रहे हैं, ठीक है। तो लेखक बोले तो कब से गए हुए हैं वो, मतलब कब के गए हुए हैं कि अभी तक नहीं आए? मालती बोली कि सुबह सवेरे ही उठकर चले गए, वो सात बजे तो चले जाते हैं लेकिन आज जल्दी उठकर चले गए। लेखक बोले, मतलब लेखक मन में सोचे कि तो इतनी देर तुम क्या करती हो, जब सुबह ही उठकर चले जाते हैं तो इतनी देर तुम क्या करती हो। लेकिन ये मन में ही बोले, पूछे नहीं मालती से, सोचे कि आते आते इतना ज़्यादा सवाल करने लगूंगा मालती से तो गुस्सा हो जाएगी। अब मालती कमरे के अंदर जाती है और जाकर एक हाथ पंखा, हैंड फैन उठा लाती है और हाँकना शुरू कर देती है लेखक को। तो लेखक बोलते हैं नहीं नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे हवा नहीं चाहिए, ठीक है। तो मालती बोलती है कि ऐसे कैसे नहीं चाहिए, इतनी दूर से आए हो, ठीक है, थक गए होगे, लो मैं हाँक देती हूँ हैंड फैन, हाथ पंखा, जिसको गांव देहात में क्या बोला जाता है, बेना बोला जाता है, ठीक है। तो वो हाथ पंखा हाँकने लगी लेखक को। लेखक बोल रहे थे नहीं नहीं, कोई मुझको ज़रूरत नहीं है, अगर हाँकना ही है तो लाओ मैं खुद से हाँक लूँगा, लाओ मैं खुद अपने से डुला लूँगा हैंड फैन। तो नहीं दे रही थी मालती। तभी मालती का जो बच्चा है, बेटा टीटी, क्या नाम है, टीटी, वो कमरे के अंदर था, रोने लगा अचानक, ठीक है। तो मालती सोची कि आखिर ये मांग रहा है, दे देते हैं, और जाकर अपने बच्चे को उठा लेते हैं, ठीक है। तो क्या की मालती, मतलब वो हाथ पंखा जो है लेखक को दे दी, लेखक खुद से हाँकने लगे और चली गई मालती अपने बच्चे को उठाने के लिए, रो रहा था टीटी, उसको उठाने के लिए चली गई। लेखक मालती को देख रहे थे, पीछे से देखे तो मतलब देख रहे थे कि मालती जो है ना कितनी पतली हो गई है। पहले जब मालती और लेखक एक साथ खेला करते थे, बदमाशी किया करते थे, मस्ती किया करते थे, तो कितना खुश थी। अभी इसके बिहेवियर में कितना बदलाव आ गया है और कितनी ये पतली हो गई है, ये सारा चीज़ जो है ना लेखक सोच रहे थे, ठीक है। तभी मालती जो मालती जो है ना अपने बच्चे टीटी को लेकर आ गई और नीचे चटाई बिछा हुआ था, चटाई पर लेकर बैठ गई अपने बच्चे को, ठीक है। तो मैं लेखक जो है ना वो मालती से पूछे कि आखिर इसका क्या नाम है, तुम्हारा बेटा है, क्या नाम है इसका? तो मालती बोली कि वैसे तो इसका कोई नाम नहीं रखा गया है, लेकिन सभी लोग इसको टीटी बुलाते हैं, ठीक। तो लेखक बोले ओहो टीटी टीटी टीटी, मतलब खिलाने लगे बच्चे को। टी था वो भी गोद में खिलाने के लायक था, तो जैसे बच्चे का नाम लेकर नहीं खिलाया जाता है, ओहो टीटी टीटी, ठीक है। तो लेखक इसी तरह करके खिलाने लगे बच्चे को, लेकिन टीटी जो था वो आँख बड़ा बड़ा करके देख रहा था, ये कौन आ गया है, ठीक है। और उसके बाद से टीटी अपने माँ के पल्लू से लिपट गया, ठीक है। और उसके बाद से क्या हुआ, लेखक चुपचाप थे, मालती भी कुछ नहीं बोल रही थी, चाहे अपने आंगन को देख रही थी, लेखक भी चुपचाप थे।
मतलब लेखक को ऐसा महसूस हो रहा था कि मतलब उस वक्त से मैं आया हूँ और चुपचाप बैठा दी है, कुछ तो इसको पूछना चाहिए कि कैसे आना हुआ, किस तरह आए और किस लिए आए। ऐसे तो कोई गेस्ट आता है, कोई मेहमान आता है तो उसको बैठाया जाता है, उससे बात किया जाता है। उस वक्त से मैं चुपचाप बैठा हूँ और ये मुझसे कुछ पूछ भी नहीं रही है, बात भी नहीं कर रही है। कोई गेस्ट आता है तो उससे बात किया जाता है ना कि कैसे आना हुआ, कैसे आए, किस लिए आए, ठीक है। तो उस तरह तो कुछ भी बोल ही नहीं रही है। लेखक को खिन सा महसूस हो रहा था, गुस्सा भी आ रहा था कि मैं उस वक्त से आकर बैठा हूँ, कुछ बोल भी नहीं रही है ये, ठीक है, कितना ये बदल गई है, ऐसे सोच रहे थे। और तभी जो है ना इंतज़ार करते करते कि अब बोलेगी, अब बोलेगी, इसको तो कम से कम पूछना चाहिए कि कैसे आए, किस लिए आए, ठीक है, लेकिन ये कुछ भी नहीं बोल रही। इंतज़ार कर रहे थे लेखक और ख़ुद मतलब उग कर बोले, मतलब जैसे कि गुस्सा होकर गुस्सा हो गए थे, मतलब खिन सा हो गए थे, चिड़चिड़ापन टाइप का, और बोल मतलब ताना देते हुए बोले कि लगता है मालती तुम्हें मेरे आने से खुशी नहीं है, ठीक है, ऐसे ताना नहीं दिया जाता है कि लगता है मालती तुम्हें मेरे आने से खुशी नहीं हो रही है, ठीक है। तो मालती ये बात सुनकर बोली हम्म हम्म, ऐसे होता है ना, खाली हूँ बोल दिया जाता है, हम्म, और कहकर चुप हो गई। तो लेखक सोचने कि जा ये चुपचाप क्यों हो गई, ठीक है, हूँ कहकर चुप गई, मतलब लेखक को ऐसा लगा कि शायद मतलब मेरी बात मालती को नहीं सुनाई दी होगी, ठीक। और उसके बाद से लेखक मालती की ओर देख रहे थे, उसकी आंखों को ध्यान से देखे, मतलब लेखक को महसूस हो गया, मतलब उसकी आंखों में रहस्यमय दिखाई दे रहा था, मतलब कुछ ऐसी चीज़ें, मतलब उसके में बहुत ज़्यादा परिवर्तन हो गया था मालती में। लेखक जब देख रहे थे उसकी आंखों में बहुत सारी चीज़ें दिखाई दे रही थी, ऐसा लगता है कि कोई इंसान है, अगर उसके किसी इंसान के जिस तरह गले में एक मरा हुआ जानवर नहीं डाल दिया जाता है तो वो उसे उतार कर फेंकने की कोशिश करता है, उसी तरह मतलब मालती के साथ, मालती मतलब वो चीज़ पहले जैसा जिस तरह पहले रहती थी, लड़की जब थी उसकी शादी नहीं हुई, जिस तरह पहले खुशी पर्सन एकदम स्वतंत्र रहती थी, मतलब उस तरह भी उसके अंदर पूरा बदलाव हो चुका है, पूरी तरीके से चेंज हो चुकी है और अचानक वो चीज़ लाने की कोशिश कर रही है। देखिए किसी भी अंग को या फिर किसी भी चीज़ को, कि कोई भी काम जो है ना, आप काम कर रहे हैं रेगुलर रेगुलर तो वो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब उस काम को छोड़ दे छः सात साल और तब उस काम को अचानक करे ना तो वो काम आपसे नहीं होगा। बिल्कुल उसी तरह जो है ना मालती, मतलब लेखक सोच रहे थे, और मतलब मालती पहले स्वतंत्र रही थी, पहले खुलकर जी थी अपनी ज़िंदगी को, ठीक है, तो सोच रही थी कि पहले जैसा फिर से वो लेखक के साथ बात करे तो ऐसा नहीं हो सकता था, ठीक है, क्योंकि वो चार पाँच साल हो गए थे लेखक से बात किए हुए, और चार पाँच साल के बाद जो है ना मालती अगर चाहे कि वो पहले जैसा बात कर ले, जिस तरह लेखक से बात करती है थी बचपन में, तो उस तरह नहीं हो सकता, मतलब उस तरह अब वो नहीं कर पा रही थी बात, ठीक है, उस तरह वो चंचल नहीं रह पा रही थी। अब एक वो औरत बन चुकी थी, चार पाँच सालों तक वो जो है ना जिम्मेदार एक पत्नी, एक औरत, आप बोल सकते हैं एक औरत बन चुकी थी, तो वो पहले जैसा महसूस नहीं कर पा रही थी, पहले की जो बिहेवियर है वो अपने अंदर नहीं ला पा रही थी, ठीक। और ये देख रहे थे लेखक उस मालती की आंखों में और देख रहे थे कि बहुत जो है ना इसके अंदर बदलाव आ गया है।
ठीक है। और दोनों चुपचाप थे। तभी जो है ना दरवाज़ा खटखटाया कोई, मतलब दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ आई। तो मालती चुपचाप बैठी थी, नहीं दरवाज़ा खोलने गई, लेकिन दोबारा खटखटाया गया दरवाज़ा, तब मालती जो है ना बच्चे को साइड में चटाई पर लेटा दी और उसके बाद से गई, दरवाज़ा खोली तो कौन आया था, तो मालती के पति यानी कि महेश्वर आए थे, ठीक। महेश्वर आए तो पहली बार जो है ना लेखक मालती के पति को देखे थे, महेश्वर को आमने सामने। ऐसे तो फोटो में देखे थे लेखक, लेकिन आमने सामने पहली बार मालती के ये हस्बैंड को देखे। और उसके बाद से लेखक और महेश्वर एक कमरे में बैठकर ऐसे बातें अपने जॉब के बारे में, नौकरी वोकरी के बारे में या फिर अपनी ज़िंदगी के बारे में बात किए लो। महेश्वर के बारे में तो आप लोग को बता दी, पहाड़ी गांव में ये सरकारी डिस्पेंसरी के डॉक्टर रहते हैं, याद रखिएगा ये डॉक्टर रहते हैं जो कि सरकारी डिस्पेंसरी में जाकर ये काम करते हैं, मरीज़ों का इलाज करना, पेशेंट जितने भी आए उनका इलाज करना इनका काम रहता है, क्योंकि ये डॉक्टर रहते हैं, ठीक। तो महेश्वर और लेखक एक कमरे में बैठकर बात कर रहे होते हैं और कुछ देर के बाद जो है ना मालती अपने पति महेश्वर और लेखक के लिए खाना खाने के लिए लेकर जाती है, खाना यानी भोजन लेकर जाती है दोनों को, महेश्वर और लेखक के लिए खाना यानी कि भोजन लेकर जाती है, ठीक। तो लेखक मालती से पूछते हैं कि तुम नहीं खाओगी या फिर तुम खा ली हो पहले से ही। तो मालती के जो पति हैं महेश्वर, वो बोले कि नहीं, ये हमारे खाने के बाद खाती है। ऐसे भारत की संस्कृति है ना कि पति जब खा लेगा तभी पत्नी को खाना है, ऐसे कहीं लिखा नहीं है, लेकिन जैसे कि आदर बढ़ाने की, आदर आदर सम्मान के तौर पर जो है ना पति के खाने के बाद ही पत्नी खाती है, ठीक है, पति का सम्मान बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो वही यहाँ पर महेश्वर बोले कि मेरे खाने के बाद खाती है, ठीक है। और सोचिए महेश्वर ढाई बजे आते हैं काम करके और ढाई बजे ये खाना खाते हैं और इसी वजह से मालती को तीन बजे तक भूखा रहना पड़ता है। तो खैर महेश्वर बोले लेखक से कि आपको तो मज़ा नहीं आएगा खाने में, क्योंकि आप तो पहले ही खा लेते हैं, हम क्या ढाई बजे आए हैं, लेट हो गया है, आपको खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो लेखक जो है वो बोले नहीं नहीं, मज़ा क्यों नहीं आएगा, बहुत मज़ा आएगा, देर से खाओ ना तो भूख और भी ज़्यादा बढ़ जाती है और उस वक्त खाने में तो और भी ज़्यादा मज़ा आता है। लेकिन आप मालती बहन से पूछ लीजिए, उनको दिक्कत होगी, क्योंकि उन मतलब जब मतलब उनको ज़्यादा इंतज़ार करने ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ेगा, वो ज़्यादा भूखी होंगी, ठीक है। तो मालती बोली कि नहीं नहीं, ये कोई नई बात नहीं है मेरे लिए, रोज़ ही ऐसा होता है। रोज़ चैप्टर का नाम है, याद रखिएगा। मालती क्या बोली कि नहीं नहीं, ये कोई बात नहीं, कोई नई बात नहीं है मेरे लिए, रोज़ ही ऐसा होता है, यानी कि रोज़ मैं तीन बजे तक भूखी रहती हूँ और रोज़ तीन बजे खाना खाती हूँ, मतलब रोज़ ही ऐसा होता है। रोज़ चैप्टर का नाम है और यहाँ पर मालती क्या बोल रही है, रोज़ ही ऐसा होता है, यानी कि इसकी ज़िंदगी में रोज़ ही ऐसा होता है, रोज़ ही तीन बजे तक वो भूखा रहती है डेली, ठीक है। और रोज़ ढाई बजे इनके पति आते हैं, खाना खाते हैं और मालती तीन बजे खाना खाती है।
ठीक है, तो महेश्वर और लेखक खाना खाने लगे, खाना की शुरुआत की, भोजन करना, भोजन ग्रहण करना शुरुआत किए, ठीक है। और उसके बाद से मालती अपने बच्चे टीटी को ली हुई थी, टीटी रो रहा था, कोई इसके तरफ ध्यान भी नहीं दे रहा था। मैं लेखक बोले कि आखिर ये इतना रोता क्यों है, ठीक है। तो मालती बोली हो ही गया ऐसा चिड़चिड़ा, हमेशा ऐसे ही रोता रहता है, इसका रोज़ का यही काम है। फिर रोज़ बोल रही है रोज़ का यही काम है, ठीक है। और बैठा देती है, बोलती है कि ले रो ले, एक ज़मीन पर ऐसे बैठा देती है, ले रो ले जितना रोना है रो बैठ कर। और उसके बाद से चली जाती है रोटी लेने के लिए किचन में। और उसके बाद से दोनों खाते हैं लोग। और क्या होता है, दोनों खा लेने के बाद जो है ना, महेश्वर यानी कि लेखक, ये दोनों जन खा लेते हैं। तो महेश्वर बोलता है कि आज मुझे जल्दी जाना है, बहुत सारे मरीज आए हुए हैं और कुछ दो मरीज ऐसे हैं जिनको गैंग्रीन नामक बीमारी हो गई है। देखिए गैंग्रीन एक ऐसी बीमारी है ना जो किसी भी इंसान के कांट शरीर में कांटा जो चुभ जाने की वजह से होता है। जैसे कि कांटा चुभ जाता है और उस पर ध्यान नहीं दिया जाता है, लापरवाही किया जाता है, कांटा को नहीं निकाला जाता है और मतलब धीरे धीरे मवाद बनते बनते वो एक तरह से घाव का रूप ले लेता है और उस वहाँ से उस अंग को काट कर हटा ही देना पड़ता है। अगर पैर में कांटा चुभ गया और गैंग्रीन नामक बीमारी हो गई तो उसको काट कर हटा ही देना पड़ेगा पैर को, ठीक है। तो वही बोले महेश्वर की बहुत सीरियस केस आया हुआ है, दो लोग हैं जिनको गैंग्रीन नामक बीमारी हो गई है और उनके पैर को काटना है पड़ेगा, ठीक है। तो महेश्वर जो है ना वो जल्दी खाकर और बोले कि अब मुझे चलना चाहिए, और खाकर और चले गए, ठीक है। मालती आई तो लेखक बोले कि अब तुम खा लो, लाओ मैं बच्चे को पकड़ लेता हूँ, टीटी को ले लेता हूँ, मैं खिलाता हूँ और जाओ तुम खा लो, ठीक है। तो मालती बोली कि हाँ मैं खा लूँगी, और उसके बाद से चली गई और लेखक जो है ना टीटी को ले लिया और खिलाना शुरू कर दिए, ठीक है। और मालती जाकर भोजन करना शुरू कर दी। कुछ ही देर में तीन बज गया और जैसे ही तीन की घंटी लगी, यानी जैसे ही तीन बजा वैसे ही आंगन में बैठी मालती जो है ना मतलब लंबे सांस के साथ बोल रही थी, तीन बज गए, यानी कि तीन बज गए। तीन बजे तक तो काम हो गया, जो भी काम करना था तीन बजे तक वो काम कर ली, खाना भी खा लिया, अब तीन बज गए, अब आगे का काम अभी बाकी है। मतलब मालती की ज़िंदगी जो थी ना वो एक मशीन की तरह थी, ये मशीन की तरह काम करती थी, सम, काम को बांट दी थी समय के हिसाब से कि इतना घंटा में दो बजे तक ये कर लेना है, तीन बजे तक ये कर लेना है, चार बजे तक ये कर लेना है, ठीक है। तो जब दो बजता था तो दो बज गए, मतलब यहाँ तक तो काम हो गया। तीन बजता था तो तीन बज गए, मतलब लंबे सांस ले लेकर ये कहती थी, ठीक है। मतलब मालती की ज़िंदगी नियत गति से चल रही थी, हर रोज़ वही काम, ठीक है, और काम को समय के हिसाब से बांट दी थी। तो तीन बजे तक इसको सारा काम करके खाना खा लेना था, अपने पति को भी खिलाकर और ख़ुद भोजन कर लेना था। तो जब भोजन कर ली और तीन बजा तो लंबे सांस लेकर बोल रही थी तीन बज गए, और ये सारा चीज़ लेखक देख रहे थे, ठीक है। तो कुछ देर के बाद मालती बाहर आई तो लेखक पूछे मालती से कि आखिर कुछ बचा था कि नहीं खाना में, कि कुछ था ही नहीं। तो मालती बोली कि नहीं नहीं, बहुत कुछ था खाने में, ठीक है। तो लेखक बोले कि ए, भाजी तो मैं ही सारा खा गया, बचा ही क्या था। तो मालती बोली कि ना बचा था, सब्जी था, मैं खा ली, ठीक। और वैसे तो सब्जी उब्जी तो यहाँ पर होता ही नहीं है, ठीक है, वही कोई मिलता है नीचे, कोई जाता है बाज़ार में सब्जी खरीदने के लिए, उसी से मैं मंगा लेती हूँ, ठीक है, यहाँ होता कहाँ है सब्जी। और पंद्रह दिन मुझे आए हुए हैं, आए हुए मतलब पंद्रह दिन हुए हुए मुझे यहाँ पर आए हुए, ठीक। मैं अपने मायके से यहाँ पर आई थी तो अभी पंद्रह दिन हुए हैं, और जब सब्ज़ी वहीं से लेकर आई थी तो अभी तक चल रहा था वो सब्ज़ी, ठीक है, तो यहीं पर मंगा लेती हूँ। तो लेखक बोले कि कोई नौकर वोकर नहीं है तुम्हारे घर में? तो मालती बोली कि कहाँ का नौकर, अब देखिए एक दो दिन में नौकर का भी इंतज़ाम हो जाएगा। तो लेखक बोले कि बर्तन तुम ही धोती हो? तो मालती बोली कि तो और कौन धोएगा, मैं ही धोती हूँ। और ये कहकर मालती जो है ना चली गई किचन में, और फिर थोड़ी देर के बाद बाहर आई। तो लेखक बोले आखिर किस लिए गई और फिर अभी आ गई? मालती बोली कि गई थी बर्तन धोने के लिए, लेकिन पानी आया ही नहीं। तो लेखक पूछे कि पानी नहीं आया, क्यों पानी नहीं आया? ठीक है, तो मालती बोली कि अरे रोज़ ही ऐसा होता है, रोज़ ही ऐसा होता है, roj चैप्टर का नाम है, यानी कि रोज़ ही समय पर पानी नहीं देता है लोग, ठीक है, पानी का कोई ठिकाना नहीं है, कभी भी उन लोगों का जब मन करे तभी देता है लोग। अभी पानी नहीं आ रहा है, शाम को पानी आएगा सात बजे, ठीक है, ये हर रोज़ ऐसा होता है, कभी भी समय पर न, पानी नहीं देता है, ठीक है। तो लेखक बोले अच्छा कोई दिक्कत नहीं है, शाम को सात बजे पानी आ जाएगा ना, तो उस वक्त तुम बर्तन धो लेना, ठीक, यानी कि तुम्हारे सात बजे तक छुट्टी, मतलब ये बात नहीं बोले, ये सिर्फ बोले कि मतलब शाम को सात बजे तक तुम बर्तन धो लेना जब पानी आएगा तो। और उसके बाद से दोनों बैठ गए लोग, मालती चटाई पर बैठ गई, लेखक जो है वो कुर्सी पर कुर्सी पर बैठ गए, चेयर पर, और अपने जेब में से नोटबुक निकाले और पढ़ना शुरू कर दिए नोटबुक। तभी जो है ना तब जाकर मालती लेखक से पूछी कि आखिर कैसे आना हुआ, ठीक है। देखिए इतना देर के बाद मालती अब जाकर लेखक से पूछ रही है कि आखिर कैसे आए, ठीक है, मतलब कैसे आना, किस लिए आए। तो लेखक ये बात सुनकर बोले कि अच्छा अब तुमको याद आ रहा है कि हम कैसे आए, किस लिए आए, वाह तुम्हारे लिए आया हूँ, सिर्फ तुमसे मिलने के लिए, और किसके लिए, तुम्हारे तुमसे मिलने के लिए आया हूँ, ठीक है। तो मालती बोली कि इसका मतलब आप दो तीन दिन तक रहेंगे ना? तो मालती लेखक बोले कि नहीं, मैं कल ही निकल जाऊँगा, ठीक है। और फिर लेखक जो है वो पढ़ना शुरू कर दिए नोटबुक। जब नोटबुक पढ़ रहे थे तो लेखक सोचे कि देखो मैं कितना बेवकूफ़ हूँ, अब मालती जो है ना मुझसे बात करने के लिए बैठी है तो अब मैं नोटबुक पढ़ रहा हूँ, एक नंबर का मैं बेवकूफ़ हूँ, अब बात करने के लिए बैठी है तो हमें बात करना चाहिए। तो फटाफट क्या किए लेखक नोटबुक बंद किया, फिर से जेब में रख लिए और फिर आ, मालती से बात करना शुरू कर दिए। मालती से पूछे लेखक कि कुछ पढ़ती लिखती हो कि नहीं? तो मालती हंसकर बोली है यहाँ पर पढ़ने के लिए है ही क्या कि मैं पढ़ूंगी। चारों तरफ लेखक नज़र घुमा कर देखें, घर में कोई भी मतलब पढ़ाई वाला चीज़ था ही नहीं, पढ़ने का कुछ भी, कोई भी पुस्तक, कोई भी किताब नहीं था, कुछ भी नहीं था, पढ़ाई का तो नाम निशान नहीं था, ठीक। तो लेखक बोले अच्छा कोई बात नहीं, मैं जाऊंगा ना तो तुम्हारे लिए ढेर सारी पुस्तकें भेज दूंगा, ठीक, और हमारी बात होती रहेगी, ठीक है। तो मालती बोली कि अच्छा वो तो ठीक है, लेकिन तुम आए कैसे हो, लॉरी में आए हो? तो लेखक बोले कि नहीं, लॉरी में किस लिए आऊँगा, मैं पैदल चल के आया हूँ, ठीक है। तो मालती बोली कि इतनी दूर पैदल चल के आए हो, बड़ी हिम्मत है तुम में, ठीक है। तो लेखक बोले कि आखिर तुमसे मिलने के लिए आया हूँ तो क्यों ना हिम्मत आएगा, ठीक है। तो मालती बोली कि अच्छा ठीक है, अकेले आए हो कि अपना सामान वामान लेकर आए हो कि नहीं? तो लेखक बोले कि हाँ सामान लेकर आया हूँ, मेरा कूली जो है ना वो मेरे रास्ते में होगा, सामान लेकर मेरा आ रहा है, ठीक है। तो मालती बोली कि ठीक है, इतनी दूर से आए हो, अट्ठारह मील पैदल, मतलब अट्ठारह मील जो है ना लेखक चल कर आए थे पैदल मालती से मिलने के लिए, तो अट्ठारह मील तुम पैदल चल कर आए हो, थक गए होगे, जाओ तुम आराम कर लो, ठीक है। तो लेखक बोले कि नहीं, थका कहाँ हूँ, मैं तो ठीक हूँ। तो मालती बोली कि हैं बड़ी बात करते हो, थके नहीं हो, जाओ आराम कर लो। तो लेखक बोले कि तो फिर तुम क्या करोगी? तो मालती बोली कि तब तक मैं जा रही हूँ, बर्तन मांज देती हूँ और शाम को सात बजे जब पानी आएगा तो धो दूँगी, तब तक मैं मांज दे रही हूँ। तो लेखक जो है ना टीटी को लेकर चले गए आराम करने के लिए, जाकर चौकी, गाँव देहात में चौकी ना बोला जाता है, बेड, बिस्तर को, ठीक है। तो जाकर और उसी पर लेट गए, टीटी को भी लेटा दिए और मालती जो है ना जाकर बर्तन मांजने लगी। लेखक को बर्तन घिसने की आवाज़ आ रही थी, तो मालती जाकर बर्तन को घिसने लगी कि शाम को जब सात बजे पा, पानी आएगा ना तो धो देगी, ठीक है। तो उसके बाद से क्या हुआ, लेखक टीटी को भी खिला रहे थे, पास में सुलाए थे और टीटी सो भी गया था। तब उसी वक्त चार बज गया था। जब चार बजा, जैसे ही चार बजा, चार की घंटी लगी, तो फिर मालती जो है ना वो लंबी सांस के साथ बोल रही थी, आह, चार बज गए, यानी कि चार बजे तक जो काम करना था वो कर ली मैं, अब चार बज गए, मतलब लंबे सांस लेकर। देख रहे हैं मालती हर मतलब काम को घंटे में बांट देती है, कितना घंटा में ये कर लेना है, तीन बजे तक ये, चार बजे तक ये। तो चार बजे तक वो बर्तन मांज कर एकदम तैयार हो चुकी थी और जैसे ही चार बजे तो बोली कि चार बज गए, ठीक है। और उसके बाद से ये मतलब लेखक जो है ना ये सारा चीज़ देख रहे थे और देखते देखते लेखक की आँख लग गई, मतलब वो सो गए। और जब उठे तो मतलब ये इतना तेज़ आँख लगा था इनको, पैदल चल कर आए थे तो तेज़ आँख लगा था, डायरेक्ट दो घंटे सोए, यानी कि चार बजे से लेकर छः बजे तक ये सोए, ठीक है। शाम को जब छः बज गया, जब लेखक की आँख खुली तो देखे कि महेश्वर यानी कि मालती के पति जो है ना महेश्वर, वो आ गए थे दफ्तर से काम करके, मरीज़ का इलाज करके आ गए थे। और उसके बाद से लेखक जो है ना ऐसे आँख ये करते हुए और उठे और पानी मांगने के लिए सोचे कि पानी दो, लेकिन फिर इनको याद आया कि पानी तो आया ही नहीं है, तो ये आँख मतलब हाथ से ऐसे आँख पोंछते हुए और उठे और लेखक जो है ना महेश्वर यानी कि मालती के पति से बोले कि बड़ी लेट हो गई आपको आने में। तो महेश्वर बोले कि वो गैंग्रीन का ऑपरेशन करना था ना, डायरेक्ट मतलब एक मरीज़ का पैर काट कर अलग करना ही पड़ा, मतलब मरीज़ का पैर काट ही देना पड़ा और एक का जो काटना था उसको मैं बड़े अस्पताल में भेज दिया, ठीक है। तो लेखक बोले कि ये गैंग्रीन की बीमारी क्या है, कैसे हो जाती है? तो महेश्वर बोले कि अरे बड़ी लापरवाह लोग होते हैं, कांटा चुभता है तो लापरवाही कर देते हैं, ध्यान नहीं देते हैं लोग, और धीरे धीरे वही गैंग्रीन का रूप ले लेता है और वो अंग काट कर हटाना पड़ता है ऑपरेशन करके, ठीक। ये बात सब मालती सुन रही थी और महेश्वर लेखक जो बात कर रहे थे ये सारा बात सुन रही थी। लेखक बोल रहे थे महेश्वर से कि इसका मतलब आपके पास गैंग्रीन का दो तीन केस तो मतलब आज ही आ ही जाता होगा, अच्छा खासा आपके पास केस केस आता होगा। तो महेश्वर बोले कि हाँ दो तीन दिन पर तो दो तीन केस आ जाता है गैंग्रीन का, मतलब मरीज आ जाते हैं, काट कर हटाना ही पड़ता है, ठीक, अंग, ठीक। तो मालती ये सुनकर और आई और बोली कि हाँ केस बनाने में थोड़ा ना देर लगता है, किसी का कांटा क्या चुभा उसका पैर और हाथ काट देते हैं, हर दो तीन दिन पर किसी का हाथ काटते हैं, किसी का बाँह काटते हैं, मतलब किसी का हाथ काटते हैं, किसी का पैर काटते रहते हैं, ठीक, ये भी कोई डॉक्टर ही है, लगता है कि पहले कभी किसी का कांटा चुभता ही नहीं था, ठीक है। तो महेश्वर बोले कि अच्छा, ये मुस्कुरा कर बोले तो उसका पैर ना काटे, हाथ ना काटे तो क्या उसको मरने के लिए छोड़ दें? तो मालती बोली कि लगता है कि आज से पहले किसी को कांटा नहीं चुभता था, थोड़ा सा कांटा क्या चुभ जाता है कि हाथ पैर काट कर हटा दो, मतलब हर दो तीन दिन पर ये हाथ काटते हैं, बाह काटते हैं किसी का, ठीक है। अब तो ये मेरी रोज़ की आदत हो गई है। पहले जब मैं नई आई थी, मेरी नई नई शादी हुई थी, तब तो मुझसे रात भर सोया ही नहीं जाता था। मैं जब सुनती थी कि ये हाथ पैर काट कर आ रहे हैं तो मतलब ये मैं इतना ज़्यादा चौंक जाती थी, मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाता था कि मैं रात भर सोती ही नहीं थी। अब ये मेरा रोज़ का आदत हो गया है, अब मुझे आदत सी पड़ गई है, क्योंकि मुझे मालूम है कि इनका यही काम है, रोज़ किसी मतलब हर दो तीन दिन पर किसी का हाथ काटेंगे नहीं तो पैर काटेंगे, तो ये मेरी रोज़ की आदत बन गई है। अब तो मुझे आदत लग गई है, अब मेरे सामने कोई मर भी जाए ना तो मुझे कोई अफसोस नहीं होगा। ये रोज़ ऐसा होता है, तो रोज़ ऐसा होता है, यानी कि मालती की ज़िंदगी में रोज़ ऐसा होता है, ठीक है। और ये सारा बात बोल रही थी तभी जो है ना मालती के घर में जो नल था, ठीक, उसमें से tip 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 क्या होने लगा, पानी आने लगा, यानी कि शाम के सात बज गए। तो मालती बोली कि पानी, और दौड़ कर जाने लगी और बर्तन जो है ना वो धोना शुरू कर दी। माजी थी पहले का बर्तन और उसके बाद से धोना शुरू कर दी। खन खन की आवाज़ से मालूम चला कि मालती जो है ना बर्तन धो रही है, यानी कि शाम के सात बज गए हैं। मालती तो बर्तन धो रही थी, लेकिन मालती का जो बच्चा था टीटी, वो मालती की ओर हाथ फैलाकर और रो रहा था, मतलब मालती की ओर जाने के लिए, उसके गोद में जाने के लिए। कोई भी बच्चा अपने माँ के पास जाने के लिए रोता है, ठीक है। तो महेश्वर जो है मालती के पति, वो ले लिए, बोले कि उधर मत जा, आ जाओ मैं तुमको ले लेता हूँ। और और ज़ोर से रोने लगा टीटी। तो बोले महेश्वर लेखक से कि देखो अब ये रोते रोते सो जाएगा। तो लेखक बोले महेश्वर से कि आप लोग रूम के अंदर सोते हैं, गर्मी तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो महेश्वर बोले कि हाँ गर्मी भी और उसके बाद से मच्छर भी बहुत ज़्यादा काटते हैं, बाहर चौकी निकालने वाला कोई थोड़ो ना है, चौकी यानी कि पलंग, ठीक है, बेड।
तो वही बोले महेश्वर कि बाहर मतलब कौन लेकर पलंग जाएगा, कोई है ही नहीं, लेकिन हाँ आज आप आए हैं ना तो आज हम लोग बाहर ही सोएंगे, ठीक है। चलिए पलंग को बाहर निकालते हैं, ठीक है। टीटी रो रहा था, क्या किए महेश्वर, अपने बच्चे को टीटी को जो है ना उसी पलंग पर बैठा दिए और दोनों जन जो है ना महेश्वर और लेखक मतलब दोनों मिलकर पलंग को बाहर निकाले आंगन में। और उसके बाद से दो पलंग बिछा और उसके बाद से टीटी को बैठा दिए लो और दोनों जन बैठकर बात करने लगे लो। उधर मालती अपना काम कर रही थी। उसके बाद से क्या हुआ, मालती जब बर्तन धोकर काम कर कर जा रही थी किचन की ओर, तो बोले महेश्वर की मालती देखो आम लाया हूँ, तुम उसको भी धो देना, आज आम भी खाएंगे हम लोग, ठीक है। तो मालती बोली कि अच्छा कहाँ रखे हैं बताइए। तो महेश्वर बोली कि महेश्वर बोला कि वहीं पर रखा होगा, ठीक है, देखो मतलब वो उस जगह का नाम बताया, ठीक है। तो मालती ले ली। तो वो जो आम था ना वो एक न्यूज़पेपर के टुकड़े, एक अखबार के टुकड़े में लपटा हुआ था, ठीक है। तो क्या की मालती उस आम को निकालकर अपने आंचल में रख ली और जो न्यूज़पेपर का टुकड़ा था ना उसको पढ़ते पढ़ते जा रही थी आम को धोने के लिए। मतलब देखिए उसके पढ़ने की कितना इच्छा थी। एक बचपन उसका था कि जब वो पढ़ मतलब पढ़ने से डरती थी, नहीं पढ़ना चाहती थी, और अभी एक ऐसा उसका समय आ गया है कि वो अखबार का टुकड़ा मिला है उसको पढ़ने के लिए। आम महेश्वर लेकर आए रहते हैं तो आम तो आंचल में रख लेती है धो धोने के लिए, और उसके बाद से वो जो टुकड़ा रहता है अखबार न्यूज़पेपर का उसको पढ़ती है। और मतलब शाम के सात बज गए रहते हैं तो चारों तरफ अंधेरा और थोड़ा सा आप बोल सकते हैं डीम लाइट बोल सकते हैं, ठीक, क्षीण प्रकाश में भी, बहुत कम प्रकाश में भी वो पढ़ने की टटोल मतलब टटोल टटोल कर पढ़ रही थी, ठीक है। और उसके बाद से जब पूरा पढ़ ली अखबार को तब ऐसे मोड़ मार कर और फेंक दी उस अखबार को और फिर आम को धोने लगी। ये सब लेखक देख रहे थे और तभी उनको बचपन का याद आया कि बचपन जो है ना, लेखक और मालती बचपन में बहुत ज़्यादा बदमाशी किया करते थे। मतलब मालती के तो माता पिता मालती से तंग आ गए थे, ठीक है। मालती पढ़ने में मतलब बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं रखती थी, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा बदमाशी करती थी मालती। दोनों जन, लेखक और मालती दोनों जन बदमाशी किया करते थे। मालती मतलब एकदम पढ़ना चाहती ही नहीं थी। इसके पापा बोलते हैं, मालती के पिताजी बचपन की बात अब सोच रहे हैं लेखक कि देखो मालती कितना बदल गई है। एक समय ऐसा था जब ये पढ़ने के मतलब पढ़ना नहीं चाहती थी, इसके माता पिता परेशान थे इससे। मालती के पिता जो जी थे वो बोले थे कि मालती ये लो एक किताब लेकर आई हूँ और रोज़ तुम इसको दो पेज पढ़ना और एक हफ्ता के बाद मैं तुमसे पूरा सुनूंगा, ठीक है, पूरा किताब, ठीक है। तो मालती क्या करती, रोज़ दो पेज पढ़ने के बजाय रोज़ दो पेज फाड़ फाड़ कर और फेंक देती थी। और जब एक हफ्ता हुआ, सात दिन पर मालती के पिताजी बोले कि लाओ किताब रखी हो ना, अब लाओ पूरा सुने। तो मालती कुछ नहीं बोली। सोचिए <laughs> मतलब कितना ये बदमाशी करती थी, मतलब पढ़ने के बजाय वो पेज पढ़ पढ़ कर फेंक देती थी, ठीक। बहुत ज़्यादा पिटाती भी थी मालती। लेखक और मालती दोनों जने एक साथ बिताते थे, बचपन में खेलते थे, खूब बदमाशियाँ करते थे। तो देखिए मालती की मतलब जो लड़कपन की ज़िंदगी थी, जब वो लड़की थी तो कितना वो स्वतंत्र जी रही थी, किसी पर मतलब उस पर किसी का भी किसी तरह का दबाव नहीं था। लेकिन अब एक ऐसा समय आ गया है कि मालती पढ़ने के लिए तरस रही है। वो अखबार का एक छोटा सा टुकड़ा टटोल टटोल कर पढ़ रही है, ठीक। उसके घर में कहीं पर भी पुस्तकें नहीं दिखाई दे रही है, पढ़ने का कोई नामो निशान नहीं है, ठीक। तो यही लेखक सोच रहे थे। और उसके बाद से आगे क्या हुआ, तब तक महेश्वर जो है मालती से बोले, मालती रोटी बन गई क्या, ठीक है। तो मालती बोली कि अच्छा जा रही हूँ बनाने रोटी, ठीक है। और मालती जो है ना किचन में चली जाती है रोटी बनाने के लिए। तब तक बहुत ज़्यादा और टीटी अपनी माँ को देखकर रोने लगता है, ठीक है। अब वो जाने के लिए रोने लगता है अपने माँ के पास, तो मालती क्या करती है, अपने बच्चे को ले लेती है और अपने बच्चे को लेकर जो भी खाना बनाना रहता है एक हाथ में गोद, एक गोद मतलब गोद में बच्चे को लेकर और एक हाथ से नहीं निकाला जाता है ये सामान, ये सामान सब्जी वब्जी, सब्जी बनाने के लिए, रोटी बनाने के लिए, तो वो निकालती है। तो देखिए यहाँ पर माँ की ममता भी दिखाई गई है, मतलब एक आ, माँ के लिए उसके बच्चे का पालन पोषण करना कितना ज़्यादा कठिन होता है। यहाँ पर ये भी मतलब इस चैप्टर में, इस कहानी में इस चीज़ का भी अनुभव कराया गया है, ठीक। मालती एक हाथ में बच्चे को लेकर और एक हाथ से सारा सामान निकल कर किचन का काम करती है, ठीक है, ये सारा चीज़। और उसके बाद से मालती जो है ना रोटी बनाने लगती है और महेश्वर और लेखक एक दूसरे से बातें करते हैं उसी चौकी पर बैठकर। और क्या होता है, मालती खाना बनाकर और लाकर दोनों जन को खिला देती है, महेश्वर और लेखक को। और उसके बाद से महेश्वर लेखक दोनों जन खाए और आराम से बिस्तर पर लेट गए, मतलब पलंग पर सो गए दोनों जन। बाहर निकल गया था पलंग और दोनों जन सो गए, टीटी भी था और मालती अपना काम कर रही थी। महेश्वर मतलब लेखक जो है ना महेश्वर से बोले कि लगता है मतलब आप थक गए हैं, आप सो जाइए, ठीक है। तो महेश्वर बोले कि आप भी तो थक गए हैं, अठारह मील पैदल चल कर आए हैं तो आप भी थक गए होंगे, आप भी सो जाइए। तो लेखक बोले बात तो सही है, अठारह मील पैदल चल कर आए हैं, थक तो गए हैं, ठीक है। तो अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप चलिए सो ही जाते हैं, अब सोने का तो समय हो ही गया है, ठीक है। तो कुछ देर के बाद लेखक को ऐसा महसूस हुआ कि महेश्वर जो है ना वो ऊँघ रहे हैं, मतलब उनको नींद आ गई है, ठीक है। और लेकिन मालती जो है ना वो अभी खाना खा रही थी। लेखक देखे मालती को तो मालती जो है वो अभी भोजन कर रही थी। फिर लेखक आसमान की ओर देखने लगे, ठीक है। और जो इस स्लेट का आप बोल सकते हैं छत आसमान की चांदनी की वजह से चमक रहा था और जो चिड़ का वृक्ष था वो गाना गा रहा था, मतलब गाना गा रहा था। और ये सारा नज़ारा मतलब आसमान का नज़ारा और पेड़ पौधों का नज़ारा देख रहे थे। रात का समय था तो रात का नज़ारा देखने का मज़ा ही कुछ और होता है। वही लेखक देख रहे थे और कोई नहीं देख रहा था, ये अकेले देख रहे थे। और देखे कि महेश्वर जो है वो ऊँघ रहे हैं, मतलब वो नींद में चले गए हैं।
और मालती खाना खा ली है, ठीक है, मालती खाना खा चुकी है और वो गर्म पानी से मिट्टी का बर्तन धो रही है दही जमाने के लिए, ठीक है। उसके बाद से लेखक बोले कि अच्छा इतना रात मतलब कितना चांदनी भरी रात है। और याद रखिएगा जब लेखक सोए थे उस बिस्तर पर और आसमान का नज़ारा देख रहे थे, वो पूर्णिमा की रात है। हो सकता है कि मतलब ऑब्जेक्टिव में पूछते, वो पूर्णिमा की रात थी, ठीक है। और वही लेखक सोचे कि देखते हैं मतलब इस रात में बच्चा, छोटा सा शिशु जो है वो कैसा दिखाई देता है, यानी कि टीटी को देखने के लिए पलटे कि देखे टीटी कैसा दिख रहा है इस मतलब चांदनी भरी रात में, ठीक। जैसे ही लेखक घूम कर और टीटी को देखें, वैसे ही टीटी जो है ना वो अचानक पलंग पर से गिर गया नीचे, धड़ाम, और बहुत ज़ोर से चोट लगा। लेखक को महसूस हो गया कि टीटी को बहुत तेज़ चोट लगा है, एकदम खट से बजा। तो लेखक को मतलब ऐसा लगा, महसूस हुआ कि बहुत तेज़ लगा है टीटी को, और टीटी चिल्ला चिल्ला कर रोने लगा, ठीक। उसके बाद से महेश्वर उठ गए, क्या हुआ क्या हुआ। उसके बाद से मालती भी आई, ठीक है। लेखक उठा लिए जल्दी से जाकर टीटी को, ठीक है। और क्या हुआ क्या हुआ, लगता है इसको बहुत तेज़ चोट लग गई है। तो मालती आई और आराम से मतलब लेखक लेखक के हाथ में से अपने बच्चे टीटी को लेते हुए कही कि इसको चोट लगते ही रहते हैं, रोज़ ऐसा होता है, रोज़ गिर पड़ता है और रोज़ इसको ऐसे ही चोट लगता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, मेरे लिए कोई नई बात नहीं है, ठीक है। ये जब बात सुने ना लेखक तो उनको बड़ा अजीब लगा। वो सोचने लगे कि एक माँ के अंदर से कैसे ये ममता जा सकती है। अगर यहाँ पर कोई और माँ रहती ना तो अपने बच्चे को तुरंत ले लेती और बोलती कि क्या हुआ मेरे बेटे को, और तुरंत अपने सीने से लगा देती और चुप कराना शुरू कर दी, उसकी केयर करना शुरू कर देती। लेकिन ये मालती के अंदर से इतनी ममता कैसे जा सकती है, यानी कि इसके बच्चे के साथ रोज़ ऐसा होता है, रोज़ वो इस पलंग से गिर जाता है, खट से चोट लगती है, रोज़ ऐसे ही चिल्ला कर रोता है, ठीक है। तो ये बात सोच रहे थे लेखक, तभी जो है ना वातावरण शांत हो गया, यानी कि मालती अपने बच्चे को चुप करा दी, टीटी शांत हो गया और उसके बाद से महेश्वर फिर से ऊँघने लगे, यानी कि फिर से ये सोने लगे, ठीक, सो गए थे इनफैक्ट। और मालती अपने बच्चे को लेकर लेटी हुई थी, टीटी तो अपने मतलब माँ के पल्लू से लिपट कर सो गया था, लेकिन मालती अभी जगी हुई थी, वो आसमान के नज़ारे को देख रही थी। अब पता नहीं वो चांद को देख रही थी कि तारों को देख रही थी, ये नहीं मालूम है लेखक को, लेकिन हाँ वो मतलब आसमान का नज़ारा देख रही थी। तभी जो है ना ग्यारह बज गया और जैसे ही ये ग्यारह की घंटी लगी, मालती के मुंह से आवाज़ निकला कि ये ग्यारह बज गए, ग्यारह बज गए। यानी कि ऐसा लग रहा था कि कोई बड़ी तपस्या के बाद कोई काम पूरा हो गया हो। इससे आप लोगों को पता है ये चलता है ना कि मालती सुबह से ही उठकर सात बजे से मशीन की तरह काम करती, एकदम काम को बांट दी थी। सात बजे तक ये, आठ बजे तक ये कर लेना है, नौ बजे तक ये कर लेना है, दस बजे तक ये कर लेना है, तीन बजे तक ये, चार बजे तक ये, रात को नौ बजे तक ये, और फाइनली ग्यारह बजे जो है ना उसको जाकर शांति मिलती और रात को ग्यारह बजे कहती कि ग्यारह बज गए।
ठीक, इस तरह मालती की ज़िंदगी बदल गई थी। मालती के पति जो है महेश्वर सुबह ही उठकर चले जाते थे, दिन भर बेचारी अकेले मालती घर में ही रहती और बेटा उसका चिड़चिड़ा हो गया था। ठीक, कहीं जाना नहीं है मालती को, ठीक, और पति तो चले जाते थे दफ्तर में काम करने के लिए डिस्पेंसरी में, ठीक। और इस तरह मालती की ज़िंदगी जो है ना वो नियत गति से चल रही थी, मतलब रोज़ वैसा ही काम, कोई बदलाव नहीं, ठीक। और जब ग्यारह बजता तो बड़ी मतलब खुश होकर आप लंबी सांस लेते हुए बोलती कि ग्यारह बज गए, यानी कि मानो बड़ी तपस्या के बाद कोई काम पूरा हो गया हो। तो क्या मालती अभी भी वैसे ही है जैसा वो शादी के पहले रहा करती थी? एकदम हंसती खेलती हुई, चेहरे पर हमेशा उसके मुस्कुराहट मुस्कान रहता था, मतलब किसी भी तरह का कोई टेंशन नहीं, अपनी ज़िंदगी को खुलकर स्वतंत्र जीती थी। क्या अभी भी मालती वैसे ही है? जी नहीं, अब मालती बदल चुकी है। क्यों? क्योंकि उसकी परिस्थितियाँ बदली हैं, ठीक है। शादी हो जाने के बाद वो दूसरे घर में गई, वहाँ की परिस्थिति के हिसाब से मालती की मनोस्थिति बदल गई। अब मालती जो है ना एक ज़िम्मेदार पत्नी, एक ज़िम्मेदार माँ और एक ज़िम्मेदार औरत बन चुकी है, जो कि ज़िम्मेदारियों को लेकर चलती है। तो सोचिए मालती में कितना बड़ा बदलाव आया है। तो वही बात बताने की कोशिश की है लेखक की परिस्थितियों के हिसाब से मनोस्थिति बदल बदल जाती है। कितना अंतर है जब मालती कुंवारी रहती है तब के मालती में और जब मालती की शादी हो जाती है तब के मालती में, दोनों में कितना बड़ा डिफरेंस है, ठीक। तो यहाँ पर जो है आप लोग की कहानी जो है ना पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाती है। ग्यारह बज जाता है और मालती कहती है ग्यारह बज गए, तो वहीं पर होता है आप लोग का कहानी कंप्लीट। आई थिंक आप लोग को पूरा कहानी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अब चलिए, अभी चैप्टर पूरे तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी लेखक के बारे में हम लोग को समझना बाकी है। तो इस चैप्टर के जो लेखक है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, इनके बारे में जो भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है, चलिए हम लोग उसको समझते हैं और तब जाकर आप लोग का ये चैप्टर कंप्लीट होगा। तो चलिए अब हम लोग लेखक के बारे में समझते हैं, ठीक। तो चलिए, तो देखिए आप लोग के बुक में ऑलरेडी दिया गया है सच्चिदानंद हीरानंद और वात्स्यायन अज्ञेय के बारे में सारा डिटेल्स। देखिए इतना लंबा चौड़ा डिटेल्स है और इनका इमेज आप लोग देख सकते हैं, ये है ये है सच्चिदानंद, ठीक। धुंधला आया है आप लोग के बुक में और ऐसा ही मतलब इमेज दिया हुआ ही है, ठीक। तो चलिए फटाफट समझ लेते हैं हम लोग सच्चिदानंद के बारे में। देखिए इनका जन्म हुआ था सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को, ये इनका डेट ऑफ बर्थ है, ठीक। सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह को ये पैदा हुए, कहाँ पर? तो कसिया कुशीनगर उत्तर प्रदेश, यानी कि यूपी उत्तर प्रदेश के कुशीनगर के कसिया नाम का कोई जगह है, वहाँ पर सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को सच्चिदानंद की पैदाइश हुई थी, ठीक। और इनका निधन हो गया था, यानी कि इनकी मौत हो गई थी चार अप्रैल उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी को, ठीक। और यहाँ पर एक चीज़ मैं आप लोग को और बता दूँ कि सच्चिदानंद जो है ना वो आधुनिक हिंदी साहित्य के, यानी कि हिंदी के प्रमुख कवि भी माने जाते हैं, मतलब कवि भी थे, उसके साथ साथ ये कथाकार भी थे।
कथाकार के साथ साथ विचारक और पत्रकार भी थे, याद रखिएगा। सच्चिदानंद हिंदी साहित्य के कवि, कथाकार, विचारक और पत्रकार थे, ये याद रखिएगा। और इनकी पैदाइश भले ही इनकी पैदाइश भले ही कसिया कुशीनगर में हुई थी, लेकिन ये मूल निवासी कहाँ के थे, कहाँ के ये रहने वाले थे? तो करतारपुर पंजाब के रहने वाले थे। यानी कि पंजाब जो है ना, पंजाब में करतारपुर नाम का कोई जगह है तो वहाँ के ये रहने वाले थे। भले ही इनकी पैदाइश कसिया में हुई थी, लेकिन मूल निवासी सच्चिदानंद कहाँ के थे? तो करतारपुर के, जो कि पंजाब में है। ठीक है, अब आगे बात कर लेते हैं इनके माता पिता के बारे में। इनके माता पिता का क्या नाम था? तो देखिए, सच्चिदानंद की माँ का नाम था बेअंती देवी और इनके पिताजी का फादर का नाम था डॉक्टर हीरानंद शास्त्री। ठीक है, और अब शिक्षा की बात कर लेते हैं कि कहाँ कहाँ जाकर पढ़ाई की और कहाँ तक पढ़ाई की है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर लिखा है कि प्रारंभिक चार साल लखनऊ में ये घर पर पढ़ाई किए थे। जो है ना सच्चिदानंद, वो शुरुआती शिक्षा जो होता है, पढ़ाई लिखाई का काम, वो घर पर ही चार साल तक लखनऊ में अपने घर पर ही चार साल तक प्रारंभिक शिक्षा लिए, यानी कि जो भी शुरुआती पढ़ाई लिखाई का काम होता है वो घर पर ही हासिल किए थे, घर पर ही पढ़े थे। और उसके बाद से ये मैट्रिक का एग्ज़ाम दिए थे उन्नीस सौ पच्चीस में, यानी कि मैट्रिक कर लिए उन्नीस सौ पच्चीस में। कौन से विश्वविद्यालय से? तो पंजाब विश्वविद्यालय से, याद रखिएगा। और इंटर किए थे उन्नीस सौ सत्तासी में, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी में, नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से। और बीएससी किए थे उन्नीस सौ उनतीस में फोरमन कॉलेज से, कि जो लाहौर मतलब पंजाब के लाहौर में था फोरमन कॉलेज, और वो अभी वर्तमान पाकिस्तान में है। ठीक है, ये जो अभी पाकिस्तान है, पाकिस्तान में ही पंजाब आता है ना, तो पंजाब के लाहौर में ये फोरमन कॉलेज था। तो वहीं से क्या किए थे सच्चिदानंद, I S ये बीएससी किए थे उन्नीस सौ उनतीस में। ठीक है, अब देखिए आगे है कि एमए भी किए थे अंग्रेज़ी और पूर्वार्ध दो सब्जेक्ट से लाहौर से ही, और क्रांतिकारी आंदोलन में गिरफ्तार हो जाने से आगे की पढ़ाई रुक गई। ये क्रांतिकारी आंदोलन में जो है ना शामिल हो गए, कूद पड़े और इसीलिए आगे की पढ़ाई नहीं कर सके और इनकी पढ़ाई वहीं तक रुक गई, यानी कि ये एमए तक ही पढ़ाई किए थे। ठीक है, और आगे देखिए अब भाषा ज्ञान के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है भाषा ज्ञान, मतलब ये कौन कौन से लैंग्वेज जानते थे, कौन कौन से भाषा में इनकी महारत हासिल थी, कौन कौन से ये भाषा जानते थे और बोल लेते थे। तो देखिए यहाँ पर ऑलरेडी दिया गया है कि सच्चिदानंद जो है वो संस्कृत, अंग्रेजी, हिंदी के अतिरिक्त फारसी, तमिल आदि की अनेक भाषाओं का ज्ञान था। यानी कि वो संस्कृत भी जानते थे, अंग्रेजी भी जानते थे, हिंदी भाषा भी जानते थे, फारसी, तमिल, ये सारा भाषा जो है वो जानते थे, मतलब ज्ञान था उनका। अब आगे बात कर लेते हैं व्यक्तित्व की, यानी कि पर्सनालिटी, उनका पर्सनालिटी कैसा था और स्वभाव कैसा था। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर सच्चिदानंद जो है वो सुंदर, लंबा, गठीले शरीर के थे, मतलब सुंदर भी थे, लंबे भी थे और गठीले शरीर जो मजबूत शरीर होता है उस तरह थे। और सुरुचि, सुव्यवस्था एवं अनुशासन प्रियता, ठीक है, और एक मिनट रुक जाइए, हाँ, एकांत प्रिय, अंतर्मुखी स्वभाव और गंभीर एवं चिंतनशील मितभाषी थे। मतलब वो एकांत प्रिय थे, उनका स्वभाव अच्छा था, गंभीर थे अपने काम को लेकर और चिंतनशील भी थे और मितभाषी भी थे। मतलब हमेशा लोगों से प्रेम पूर्वक बात करते थे और अपने मौन एवं मितभाषण के लिए प्रसिद्ध थे। मतलब वो हमेशा जब मुंह खोलते थे अच्छे बातें करते थे, प्रेम पूर्वक लोगों से बातें करते थे और इसीलिए और भी ज़्यादा प्रसिद्ध हुए। ठीक, पिताजी का तबादला होते रहने के कारण ये लखनऊ लखनऊ, कश्मीर, लाहौर, पटना, मद्रास आदि स्थानों पर उनके साथ रहने और परिभ्रमण का संस्कार बचपन में ही मिला। मतलब इनके जो पिताजी थे, सच्चिदानंद के पिताजी, उनका ट्रांसफ़र होते रहता था, तो पिताजी के तबादले यानी कि ट्रांसफ़र होने के कारण सच्चिदानंद जो है ना अपने पिताजी के साथ ही लखनऊ, कश्मीर, लाहौर, पटना, मद्रास वगैरह मतलब अलग अलग जगह पर ये जाया करते थे और मतलब उन्होंने परिभ्रमण भी किया, यानी कि ढेर सारी जगहों पर ये भ्रमण किए थे, घूमे भी थे अपने पिताजी के साथ, क्योंकि इनके पिताजी का तबादला ट्रांसफ़र होते रहता था अलग अलग जगह और इसीलिए अपने पिताजी के साथ दूसरे दूसरे जगह पर घूमा करते थे, भ्रमण करते थे। ठीक है, और आगे देखिए, आगे क्या है, अभिरुचि, मतलब इनको सच्चिदानंद को किस चीज़ में रुचि थी। ठीक है, तो रुचि देखिए यहाँ पर दिया गया है कि सच्चिदानंद को जो है ना बागबानी यानी कि बागबान बागबानी भी ये किया करते थे, पर्यटन में रुचि थी, एक जगह से दूसरी जगह जाने का मतलब इनका इच्छा था, आप बोल सकते हैं शौक, जैसे हम लोग का शौक होता है ना बैडमिंटन खेलना, नहीं तो गाना सुनना, ठीक है, उसी तरह सच्चिदानंद की जो रुचि थी, जिस चीज़ में रुचि थी, जिनका इनका शौक था वो था बागबानी भी, मतलब इनको करना पसंद था, पर्यटन यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जाना इनको पसंद था, अध्ययन यानी कि स्टडी करना, पढ़ाई लिखाई करना इनका शौक था बोल सकते हैं, उनमें रोच रुचि इनकी बहुत ज़्यादा थी। और इसके अलावा दर्जनों प्रकार के पेशेवर कार्यों में दक्ष थे, मतलब इसके अलावा ढेर सारे ये कार्य करते थे, दर्जनों यानी कि बारह तेरह ज़्यादा ये काम करते थे। ठीक है, फोटोग्राफी, हस्तकला, शिल्प आदि में प्रवीणता थी, मतलब फोटोग्राफी की फोटोग्राफी में भी इनकी रुचि थी, हस्तकला, शिल्प वगैरह, हाथ से पेंटिंग वगैरह, ये सारा चीज़। और यूरोप, एशिया, अमेरिका सहित कई देशों की साहित्यिक यात्राएं, मतलब यूरोप, एशिया, अमेरिका की ये यात्राएं करना भी चाहते थे, ये इनकी इच्छा थी कि ये यात्रा करें पूरे यूरोप और एशिया और अमेरिका की। ठीक है, अब बात कर लेते हैं पुरस्कार और इनको कौन-कौन से पुरस्कार मिले और कौन-कौन से पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया। तो देखिए, साहित्य अकेडमी इनाम इनको मिला था, साहित्य अकेडमी पुरस्कार, उसके बाद से भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको मिला था। और नेक्स्ट सुग्रा, देखिए स्रूगा, स्रूगा युगलो युगोस्लाविया में मिला था इनको ये पुरस्कार, मतलब स्रूगा का अंतर्राष्ट्रीय स्वर्णमाला आदि पुरस्कार इनको मिला था। देश विदेश के अनेक विश्वविद्यालय में विजिटिंग प्रोफेसर के रूप में ये आमंत्रित भी इनको किया गया था, मतलब देश विदेश में इनको जो बड़े बड़े विश्वविद्यालय होते हैं वहाँ पर विजिटिंग प्रोफेसर के रूप में भी इनको आमंत्रित किया गया था, इनवाइट किया गया था और ये जाते भी थे, ठीक है। पत्रकारिता की बात कर लें, ठीक है, ये आप बोल सकते हैं पत्रकार पत्रकारिता का भी काम किया है, जैसे कि सैनिक ये पत्र हैं आप बोल सकते हैं, अखबार न्यूज़पेपर वगैरह, तो आगरा में ये प्रकाशित होता था। विशाल भारत, कोलकाता, प्रतीक प्रयाग, ठीक है, ये सब क्या है, पत्रकारिता में काम किए थे वहाँ प्रकार, मतलब उस चीज़ का नाम है। प्रयाग प्रतीक, दिनमान दिल्ली, नया प्रतीक जो कि दिल्ली में निकलता था, नवभारत टाइम जो कि नई दिल्ली से होकर आता था, और थॉट वॉक एवरी मैंस और अंग्रेज़ों में संपादन, मतलब ये सारा चीज़ या ये इतने जगह पर ये पत्रकारिता का काम किए थे, ठीक, ये याद रखिएगा। अब बात करते हैं कृतियाँ, मतलब ये क्या क्या लिखें, मतलब इनका क्रिएशन। तो 10 वर्ष की अवस्था में कविता लिखनी शुरू कर दी थी। सच्चिदानंद जो है ना वो 10 साल के थे तभी से ये कविता लिखना शुरू कर दिए। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 10 साल में ही वो कविता लिखना शुरू कर दिए, पोएम वगैरह, जिसको उर्दू में क्या कहते हैं, नज़्म, ठीक है। तो लेखन हिंदी अंग्रेज़ी दोनों भाषाओं में, मतलब सच्चिदानंद हिंदी में भी लिखते थे और इंग्लिश यानी कि अंग्रेज़ी में भी, दोनों भाषा में जो है ना ये कविता लिखते थे। बचपन में खेलने के लिए इंद्र सभा नाटक लिखा था। इंद्र सभा नाम का नाटक ये लिखे थे बचपन में खेलने के लिए। ये भी हो सकता है कि आप लोग के ऑब्जेक्टिव में पूछ दे, तो याद रखिएगा। घर में एक हस्तलिखित पत्रिका आनंद बंधु निकालते थे। जो है ना सच्चिदानंद घर में एक हस्तलिखित मतलब हाथ से लिखा हुआ पत्रिका, मैगजीन आप बोल सकते हैं, जिसका क्या नाम था, आनंद बंधु, ये निकालते थे। तो ये हो सकता है ऑब्जेक्टिव में पूछ दे। और उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में, उन्नीस सौ चौबीस नहीं तो पच्चीस में अंग्रेज़ी में एक उपन्यास भी लिखे थे। सच्चिदानंद जो है ना अंग्रेज़ी में, इंग्लिश में एक उपन्यास भी लिखे थे, यानी कि नोवेल। और आगे बात कर लेते हैं तो 1924 में, ये याद रखिएगा, 1924 में पहली कहानी इलाहाबाद की स्काउट पत्रिका सेवा में प्रकाशित हुई थी। 1924 में सच्चिदानंद की जो पहली कहानी है, पहली स्टोरी जो कहानी लिखे थे अपने हाथों से, वो इलाहाबाद की स्काउट पत्रिका, स्काउट पत्रिका जिसका क्या नाम है, सेवा, सेवा में प्रकाशित हुई थी। ये ऑप्शन, ये ऑब्जेक्टिव में पूछता है, आप लोग को याद रखना है। और 1930 के बाद ये नियमित लेखन, मतलब 1930 के बाद ये लगातार लिखना शुरू कर दिए, कविता हो कहानी हो लिखना शुरू कर दिए 1930 के बाद। तो देखिए जब ये 1930 के बाद नियमित रूप से यानी कि लगातार कविता कहानी लिखना शुरू कर दिए, तो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ कविता और कहानी लिखे, उसके अलावा ये उपन्यास भी लिखे थे, नाटक वगैरह भी लिखे थे। देखिए अब यहाँ से आप लोगों का सारा बताया गया है। विपथगा, जयदोल, ये तेरे प्रतिरूप, छोड़ा हुआ रास्ता, लौटती पगडंडिया आदि, ये सब क्या है, कहानी का संकलन है। ये सब कहानी है, याद रखिएगा कहानी। विपथगा, जयदोल, ये तेरे प्रतिरूप, छोड़ा हुआ रास्ता, लौटती पगडंडिया, ये सब कहानी है।
अब आगे देखिए, कहानी के अलावा और क्या लिखे हैं। शेखर एक जीवनी, यानी कि एक जीवनी भी लिखे हैं। शेखर एक जीवनी जिसका प्रथम भाग यानी कि फर्स्ट पार्ट जो है ना उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ और सेकेंड पार्ट जो है ना उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ। नदी के द्वीप उन्नीस सौ बावन में, अपने अपने अजनबी उन्नीस सौ इकसठ में प्रकाशित हुआ। ये सभी क्या है, उपन्यास है। ठीक, शेखर एक जीवनी, नदी के द्वीप, अपने अपने अजनबी, ये उपन्यास है यानी कि नॉवेल है, सच्चिदानंद द्वारा लिखा गया। ठीक, नोवेल। और आगे देखिए और क्या लिखे हैं, उत्तर प्रियदर्शी जो कि एक नाटक है, ये उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ। उत्तर प्रियदर्शी नाम का ये क्या है, सच्चिदानंद का लिखा हुआ नाटक जो कि उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी, उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ। ठीक है, भग्नदूत, चिंता, इत्यलम, हरी घास पर क्षण भर, बावरा, अहेरी आंगन के पार द्वार, कितनी नावों में कितनी बार, सदानीरा, ऐसा कोई घर अपने आपने देखा है आदि ये कविता का संकलन है। यानी कि यहाँ से भग्नदूत से लेकर ये सब क्या है, ये सब कविता है, ये सब। ठीक है, भग्नदूत, चिंता, इत्यलम, हरी घास, ये सब यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक क्या है, कविता का संकलन है, यानी कि कविता है। अब आगे देखिए, अरे यायावर याद रहेगा उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में प्रकाशित हुआ और एक बूंद सहसा उछली ये उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ। ये यात्रा साहित्य है, यानी कि जब सच्चिदानंद यात्रा करने के लिए गए थे, कहीं घूमने के लिए गए थे, तो उसी की याद को, जैसे कि हम लोग कहीं जाते हैं ना तो कोई चीज़ बहुत ही ज़्यादा हम लोग को भा जाती है, वो चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, तो निशानी के तौर पर अभी के ज़माने में हम लोग फ़ोटो खींचते हैं। ठीक है, तो जब सच्चिदानंद उस वक्त तो मतलब मोबाइल नहीं था, मोबाइल का ज़माना नहीं था, तो यात्रा वृत्तांत यानी कि यात्रा करने के लिए सच्चिदानंद गए थे, तो वहाँ का उनको जो चीज़ भी अच्छा लगा तो वो सारा चीज़ वो लिख दिए। तो इसीलिए इनका दो यात्रा साहित्य है, यानी कि जब ये यात्रा करने के लिए गए थे तो जो भी वहाँ चीज़ इनको अच्छा लगा उस चीज़ की खूबसूरती, उस चीज़ के बारे में बता दिए, तो वो भी एक यात्रा साहित्य बन गया। और वो उसका क्या नाम है, अरे यायावर याद रहेगा, जो कि उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में प्रकाशित हुआ, और एक बूंद सहसा उछली जो कि उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ। ये दोनों याद रखिएगा, जो कि एक यात्रा साहित्य है। ठीक, आगे बढ़िए, आगे है त्रिशंकु, आत्मनेपद, आलवाल, अदतन, भवंती, अंतरा, शाश्वती, संवत्सर आदि, ये सभी क्या है, निबंध है। त्रिशंकु से लेकर ये सब क्या है, निबंध है, ऐसे है, जिसको उर्दू में क्या बोला जाता है, मजमून कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट तार सप्तक जो कि उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ, दूसरा सप्तक उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, तीसरा सप्तक उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में, चौथा सप्तक उन्नीस सौ अठहत्तर में, पुष्करिणी, रूपाम्बरा, नेहरू अभिनंदन ग्रंथ, ये सब संपादित ग्रंथ है, यानी कि ये सब क्या है, ग्रंथ है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। ठीक है, नेक्स्ट आगे क्या बोला जा रहा है, जरा इसको भी देख लिया जाए। शरद चंद्र के श्रीकांत, जैनेन्द्र कुमार के त्यागपत्र तथा अपने उपन्यास अपने अपने अजनबी सहित अनेक कृतियाँ का ये अंग्रेजी अनुवाद किए थे। यानी कि शरद चंद्र के श्रीकांत, जैनेन्द्र कुमार के त्यागपत्र और अपने अपने अजनबी सहित अनेक जो है ना अपने और दूसरों के भी कृतियों को, मतलब लिखे हुई चीज़ों को, क्रिएशन को जो है ना ये अंग्रेज़ी में यानी कि इंग्लिश में अनुवाद किए थे, इंग्लिश में ट्रांसलेट किए थे, ठीक है। और रविंद्रनाथ ठाकुर के गोरे का, गोरा का हिंदी अनुवाद किए थे, यानी कि रविंद्रनाथ ठाकुर के द्वारा लिखा गया गोरा, इसका ये हिंदी अनुवाद किए थे, यानी कि हिंदी में ट्रांसलेट किए थे, ठीक। तो और भी ढेर सारी डिटेल्स सच्चिदानंद के बारे में आप लोगों के बुक में दी गई है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वो बस आप लोगों का इतना ही इम्पोर्टेंट है जो कि मैं आप लोगों को अभी बता दी, ठीक है। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय इनका पूरा नाम था और ये प्रमुख कवि के साथ साथ लेखक भी थे। और याद रखिएगा ये मतलब प्रेमचंद और जयशंकर प्रसाद के बाद इन्हीं का नाम आता है, मतलब फेमस कवियों में, कथाकारों में, क्योंकि ये सिर्फ एक ही चीज़ देखिए इनके फेमस होने का रीज़न ये था कि ये अलग-अलग भाषा जानते थे और उसके साथ-साथ ये सिर्फ एक चीज़ को नहीं लिखे, मतलब सिर्फ कहानी को नहीं लिखे, कहानी के साथ-साथ ये कविता भी लिखें, नाटक भी लिखें, उपन्यास भी लिखें, यात्रा वृत्तांत भी लिखें, मतलब यात्रा साहित्य भी लिखें, ठीक है, निबंध भी लिखें। तो ये एक चीज़ को नहीं लिखे, ढेर सारी चीज़ों को लिखें और यही इनका मतलब फेमस होने का रीज़न आप बोल सकते हैं, यही था इनका फेमस होने का रीज़न, ठीक है। ये प्रमुख कवि भी थे, कविता भी लिखते थे, कथाकार यानी कि कहानी भी थे, विचारक भी थे और पत्रकार भी थे, यानी कि पत्रकारिता का भी काम किए थे। मैं आप लोग को यहाँ पर बताई ना, अलग अलग जाकर पत्रकारिता का भी ये काम किए थे, ठीक है। तो इसीलिए प्रमुख कवि के साथ साथ कथाकार, विचारक और पत्रकार भी थे, याद रखिएगा। और द्वितीय महायुद्ध के दौरान ये सेना में नौकरी भी किए थे, ठीक है। अब एक और चीज़ जो आप लोगों को ध्यान में रखना है और हमेशा याद रखना है, अब हम, आप हमारी बात को ध्यान से सुनिए। देखिए अभी जो आप लोग कहानी पढ़े रोज़ नाम का कहानी, अभी मैं आप लोग को कहानी बताई ना, ये ये जो रोज़ नाम का कहानी है ये पहली बार 1934 में यानी कि उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में सच्चिदानंद ने लिखा था। कब लिखा गया था रोज नाम का कहानी, ये कब प्रकाशित हुआ? तो उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, सच्चिदानंद के द्वारा ये लिखा गया कहानी। लेकिन जब सच्चिदानंद ने इस कहानी को उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में पहली बार लिखा था तब इस कहानी का नाम रोज़ नहीं था, याद रखिएगा। इस कहानी का नाम था गैंग्रीन। क्या नाम था? गैंग्रीन। और गैंग्रीन किसे कहते हैं मैं आप लोग को इस कहानी में ही बताई, गैंग्रीन एक बीमारी है, ठीक। तो जब शुरुआत में सच्चिदानंद कहानी को लिखे थे उसका नाम गैंग्रीन रखे थे, लेकिन आगे चलकर इस कहानी का टाइटल बदल दिए और गैंग्रीन नाम हटा करके ये रोज नाम रख दिए और रोज नाम से ये कहानी फेमस हो गया। और आप बोल सकते हैं सच्चिदानंद का प्रमुख श्रेष्ठ हिंदी कहानियों में से ये एक कहानी है, रोज नाम का कहानी।
तो फाइनली अब जाकर आप लोग का चैप्टर नंबर फाइव जो है रोज़ वो पूरी तरीके से कंप्लीट होता है, क्योंकि कहानी को भी मैं आप लोग को समझा दी और इस कहानी के जो लेखक है राइटर सच्चिदानंद, इनके बारे में भी जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया था वो सारा चीज़ समझ गए। तो अब जाकर फाइनली आप लोग का पूरी तरीके से चैप्टर नंबर फाइव जो रोज़ है वो कंप्लीट होता है, ठीक। तो कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई
समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर दे, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।